हमने पूरा लेसन पढ़ा राइट उसमें काफ़ी सारे हमारे ये न्यू वर्ड्स थे। तो मैं आपके लिए वो न्यू वर्ड्स लेके आई। ये आपको सारे आपको आपके नोटबुक में लिखने हैं, ठीक है? मैं इसके साथ पीडीएफ फ़ाइल अटैच करके आपको देने वाली हूँ तो आप लिख सकते हो, ओके? और मैं अभी आपको ये दिखा रही हूँ कि कैसे लिखना है। New words outside the house यानी घर के बाहर। तो क्या है? O U T S I D E T outside T H E the and house H O U S E outside the house फिर है twinkling T W I N K L I N G twinkling फिर है shining brightly S H I N I N G shining brightly B R I G H T L Y shining brightly फिर है touch T O U C H touch यानी छूना। Sweet smile S W E E T sweet smile S M I L E sweet smile ठीक है? ये आपको नोटबुक में इस तरीके से लिखना है। फिर मैं आपको कुछ एक्शन वर्ड्स लिखा रही हूँ। वो एक्शन वर्ड्स क्या है जो हमारी टेक्स्ट बुक में ऑलरेडी है। एक्शन वर्ड्स यानी जिसमें हम कुछ काम कर रहे हो या फिर हमें कुछ कोई बोल रहा है उस तरीके से। उस वो सारे एक्शन वर्ड्स कहलाते हैं। जैसे कि ईटिंग क्राइंग फिर टेक्स फिर लुक्स ये सारे हमारे एक्शन वर्ड्स कहलाते हैं। ईटिंग यानी खाना खाना क्राइंग यानी रोना, फिर टेक्स यानी लेके जाना लुक्स यानी देखना। फिर आगे क्या है? आस्क आस्क यानी पूछना हियर्स यानी सुनना, ठीक है? लाफ्स यानी हंसना। तो ये सारे हमारे एक्शन वर्ड्स कहलाते हैं। एक्शन वर्ड्स यानी डूइंग वर्ड्स जिसमें हमें कुछ काम कर रहे हैं, ठीक है? तो ये सारे वर्ड्स भी आपको आपकी नोटबुक में लिखने हैं, ठीक है? फ़र्स्ट है eating E A T I N G eating eating यानी खाना।
खाना खाना। Crying C R Y I N G crying यानी रोना। फिर है T A K E S takes यानी लेके जाना। फिर है L O O K S looks looks यानी देखना। फिर है S E E see see यानी भी उसका मतलब भी देखना ही होता है। फिर है asks A S K S ask यानी पूछना। Follow F O L L O W follow यानी उसके पीछे पीछे जाना, जो हमने देखा था द चिल्ड्रन फॉलो हर यानी उनके पीछे पीछे गए। Calls C A L L S calls यानी बुलाना, ठीक है? फिर है गेट गेट यानी जी ई टी गेट यानी लेके आना। फिर है hears H E A R S hears यानी सुनना। फिर है laughs L A U G H S laughs यानी हंसना। फिर है S A Y S says says यानी बोलना। फिर है finishes F I N I S H E S finishes यानी ख़त्म करना। फिर है जी ओ ई एस गोज यानी जाना। फिर है keeps K E E P S keeps यानी रखना। फिर है gives G I V E S gives यानी देना। ठीक है, ये सारे action words and new words ये भी आपको अपनी नोटबुक में लिखना है। फिर लिखना है वर्ड मीनिंग टू टाइम्स क्या लिखना है? वंडर्स वंडर्स का मीनिंग क्या होता है? थिंग्स ओके एंड लास्ट में है ये ये सारे अपोजिट वर्ड्स है। अपोजिट वर्ड्स किसे कहते हैं? यानी एक दूसरे से अलग हो। जैसे कि आउटसाइड आउटसाइड यानी बाहर और इनसाइड यानी अंदर। फिनिश यानी खत्म और स्टार्ट यानी शुरू करना। हैप्पी यानी खुश, सैड यानी दुखी, अप यानी ऊपर, डाउन यानी नीचे, कम बैक यानी वापस आना एंड गो अवे यानी चले जाना। ठीक है? तो ये सारे आपको आपकी नोटबुक में लिखने हैं, ओके?